हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित BalramPandey, हाजिर हूं aaj ka rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि चंद्रमा आज पहले तो सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे और इसके बाद खुद के नक्षत्र में रहने वाले हैं। तो कैसा रहेगा सभी के लिए, आइए जानते हैं। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। आज आपके वाणी से लोग प्रभावित होने वाले हैं। यदि आप किसी से मिलना चाहते हैं, किसी से मीटिंग करना चाहते हैं या कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। आज घर परिवार के सदस्यों का सहयोग मिलेगा, जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे। दाम्पत्य जीवन में भी आज खुशी का माहौल रहेगा और स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलता मिलने वाली है। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं। निवेश भी आप कर सकते हैं। आज का मूल मंत्र यही रहेगा कि आज आपको बहुत जरूरी होगा कि किसी का अपमान ना करें, अपने से बड़ों का खासकर अपमान करने से बचें, अपने से बड़ों का सम्मान करें, जिससे आपके सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे। बात कर लेते हैं वृष राशि की। वृष राशि के लोगों के लिए आज बहुत अच्छा दिन है। आज भाई बंधुओं का सहयोग प्राप्त होगा, वर्क प्लेस में लोगों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे। आज यदि आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी सफलता प्राप्त होने वाली है। यदि आप किसी खेल की शुरुआत करना चाहते हैं तो आज से आप कर सकते हैं, तो आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। आज पूरा दिन एनर्जी बनी रहेगी, जिससे आप हर काम को बड़ी शीघ्रता के साथ कर सकेंगे, जिससे लोग प्रभावित होने वाले हैं। दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा और स्टूडेंट को भी मनचाही सफलता मिलने वाली है। और बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्याएं नहीं रहने वाली हैं। और आज जो भी बिगड़े हुए काम हो, असंभव जैसे लग रहे हों कि नहीं हो पा रहे हैं, अभी तक आप प्रयास कर रहे थे, उन्हें आज आप कर सकते हैं, क्योंकि भाग्य आज आपके साथ है, जिससे आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। और बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आज का मूल मंत्र यही रहेगा कि आपको जोश में काम तो करना है, परंतु होश में भी रहने की जरूरत है। हर काम को सोच समझ के अच्छे से जांच परख के इसके बाद ही करें। बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। आज कहीं यात्रा का भी आपको मौका मिल सकता है और यात्रा लाभदायक रहने वाली है। यदि गाड़ी वाहन लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा। प्रॉपर्टी वगैरह खरीदने और बेचने के लिए भी आज का दिन बेहतर रहने वाला है। और आज जो भी काम करें अपने माता पिता का आशीर्वाद लेके काम करें। और यदि सरकारी क्षेत्र से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था तो वो आज बनता हुआ दिखाई देगा। सरकारी अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा और आपके मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होने वाली है और आप हर काम को बड़ी निपुणता के साथ प्रोफेशनल तरीके से आप कर सकेंगे, जिससे सभी लोग प्रभावित होने वाले, खासकर वो लोग जो अभी तक आपके काम से असंतुष्ट थे, कहीं ना कहीं उनको लग रहा था कि आपका परफॉर्मेंस बेहतर नहीं है, आप अच्छे ढंग से काम नहीं कर पा रहे हैं, वो भी आज खुश होने वाले हैं। तो आज का दिन ओवरऑल बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहने वाला है। स्टूडेंट को सफलता तो मिलेगी, परंतु मेहनत अधिक करना होगा। और बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं है, बस मौसम की बीमारी हो सकती है, उससे बचने की जरूरत है, बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो लाभदायक है, अचानक लाभ लाने वाला है, अचानक सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। अर्थात कल आपने जो मेहनत की थी, कल आपने जो कर्म किया था, उसका फल आज मिलने वाला है। और कोई अचानक आपको ऐसा लाभ मिल सकता है जो आप बहुत समय से प्रयास कर रहे थे कोई काम करने का, तो आज अचानक से वो सिद्ध हो सकता है। मतलब बिगड़े हुए काम आज बनते हुए दिखाई देने वाले हैं। और बात करें <clears throat> दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट को मेहनत के अनुसार सफलता मिलने वाली है, परंतु आपको लास्ट में सफलता जरूर मिलेगी। और खासकर यदि आप फाइनेंस सेक्टर या मैनेजमेंट फील्ड से हैं या टेक्निकल क्षेत्र में हैं तो आपको विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। और वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है और निवेश भी आप कर सकते हैं, परंतु किसी जानकार व्यक्ति की सलाह ले लें और खुद भी बहुत अच्छे से रिसर्च कर लें और इसके बाद ही निवेश करें। बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए बेहद सावधान रहने की जरूरत है। आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज किसी से वाद विवाद में पड़ना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। आज अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी होगा और आज किसी से लेन देन ना करें। लेन देन करने के लिए आज का दिन बेहतर नहीं है।
और आज नींद से संबंधित या सर में दर्द जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, तो अपने पूरे दिन को शेड्यूल करें और इसके बाद ही आप कोई काम करें। जो भी काम करना हो उसकी पूरी प्लानिंग कर ले और इसके बाद ही करें। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय नहीं कहा जा सकता है। आज कुछ वाद विवाद जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, खासकर दिन के पूर्वार्ध में कुछ मनमुटाव जैसी स्थितियां पैदा हो सकती हैं। और निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन बेहतर है। आज आपको खासकर यदि आप व्यापारी क्षेत्र से आते हैं, व्यापारी वर्ग से आते हैं, तो आपको विशेष लाभ होने वाला है। यदि आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं या कोई नए रिश्ते की शुरुआत करना चाहते हैं, किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, तो उसके लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। और आज पार्टनरशिप में कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतर है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहेगा। दाम्पत्य जीवन से आज सपोर्ट मिलने वाला है और आपको कोई उपहार भी मिल सकता है। और वही बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं है, परंतु हाँ मानसिक टेंशन जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, तो मानसिक टेंशन से आपको बचना चाहिए। और स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलताएं तो प्राप्त होंगी, परंतु खास बात आप लोगों को ये ध्यान रखने की जरूरत है कि आज अपने विपरीत के प्रति आकर्षित नहीं होना है, बल्कि उनका सम्मान करना है। यदि विपरीत के प्रति आकर्षित होते हैं जिससे आपके बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। अब अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लोगों के लिए बेहद सावधान रहने की जरूरत है। खासकर आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। आज कुछ गुप्त जन तकलीफें हो सकती हैं या पहले से कोई चली आ रही बीमारी में पुनः समस्या बन सकती है, बीमारी और भी गंभीर बन सकती है, तो आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा। दाम्पत्य जीवन दिन के पूर्वार्ध में कुछ वाद विवाद जैसी स्थितियां पैदा हो सकती, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते सभी समस्याओं का हल मिल जाएगा। और वहीं बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को सफलता मिलेगी, परंतु संघर्ष अधिक करना पड़ेगा। संघर्ष के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, तभी सफलताएं मिल सकती हैं। और बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। और मूल मंत्र में आज यही रहेगा कि आप गुप्त लोगों से सावधान रहें। गुप्त शत्रु आज आपको परेशान कर सकते हैं, या ऐसी कोई समस्या जो तो पहले लगेगी कि नहीं समस्या कुछ नहीं है, परंतु बाद में बड़ी समस्या के रूप में आपको दिखाई दे सकती है। तो आज हर काम को बड़े सावधानी के साथ सचेत होकर करना आपके लिए विशेष लाभदायक रहेगा।
अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए बेहद जरूरी है कि आज आप कर्म करने से पीछे ना हटें। हर काम को बड़ी शीघ्रता और बड़े कुशलता के साथ प्रोफेशनल तरीके से करने की कोशिश करना चाहिए। आज आलस आपको बन सकता है, जिससे बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। आलस की वजह से आप कहा जाए कहीं ना कहीं असफलता देखना पड़ सकता है। तो आलस से आज आपको विशेष रूप से बचना चाहिए। आज भाग्य के भरोसे नहीं, आज खुद कर्म के भरोसे आपको रहना होगा, क्योंकि भाग्य का भी निर्माण कर्म से ही होता है। इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज सुखमय नहीं रहेगा। दाम्पत्य जीवन में आज कड़वाहट की स्थिति पैदा हो सकती है और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त नहीं होने वाली है। तो आपको मेहनत करने की जरूरत है। यदि आप मेहनत करते हैं तो सफलताएं प्राप्त कर सकते हैं। और बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं रहेगा। आज स्वास्थ्य में कुछ घुटनों में दर्द जैसी स्थिति या पैर में दर्द जैसी स्थिति पैदा हो सकती है या कहीं भी शरीर में जोड़ों में दर्द बन सकता है। तो आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि के लोगों के लिए बेहद जरूरी है कि आज हर काम को सही तरीके से, लीगल तरीके से करने की कोशिश करना चाहिए। आज शॉर्टकट अपनाना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। जो भी काम करें प्रोफेशनल प्रोफेशनल तरीके और सही तरीके से करने की कोशिश करें। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा। दिन के पूर्वार्ध में कुछ मनमुटाव बन सकता है, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते सभी समस्याओं का हल मिल जाएगा। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में आज कहीं ना कहीं आपको हृदय संबंधित तकलीफें, कफजन्य तकलीफें हो सकती हैं या रक्तचाप जैसी स्थिति पैदा हो सकती है। और बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है। आज आलस्य हो सकता है, जिससे कहीं ना कहीं पूरा दिन निरर्थक रह सकता है। और बात करें निवेश की, तो निवेश आपको करने से बचना चाहिए और बेहद जरूरी होगा। आज मूल मंत्र यही रहेगा, हर काम को सही तरीके से करें और अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। आज घर में किसी व्यक्ति की तकलीफ बढ़ सकती है, स्वास्थ्य में समस्या आ सकती है, तो अपने घर परिवार और माता-पिता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए आज दिन अच्छा रहेगा। आज आपको विशेष सफलताएं प्राप्त होने वाली है। आज कोई बड़ी डील आपको प्राप्त हो सकती है, जिससे पूरा दिन मन में खुशी का माहौल, मन में हर्ष उल्लास बना रहेगा। आज आपको बैंकिंग सेक्टर से विशेष लाभ हो सकता है। यदि बैंकिंग सेक्टर से रुके हुए काम थे वो बनते हुए दिखाई देंगे और फाइनेंस से संबंधित टैक्स वगैरह भरना, आईटीआर फाइल करना या जो भी फाइनेंस से संबंधित कार्य हों, जीएसटी वगैरह, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। तो आज इनमें आपको विशेष लाभ होने वाला है। इंश्योरेंस वगैरह करना, ये सब आपके काम आज बनते हुए दिखाई देंगे। यदि कहीं पैसा फंसा हुआ था तो आज वो आपको प्राप्त हो सकता है, परंतु आपको मेहनत जरूर करनी होगी, लगन के साथ प्रयत्न जरूर करना होगा। दाम्पत्य जीवन भी आज सुखमय रहेगा और स्टूडेंट को सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं, परंतु दिन के उत्तरार्ध में थोड़ा भटकाव जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, आपको भटकाव से बचना होगा। और वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं है, परंतु मौसम की बीमारी हो सकती है, तो आपको सावधान रहने की जरूरत होगी। और वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। निवेश करना, खासकर आपको एफडी वगैरह करना या ऐसे कोई काम अस्थायी निवेश करना आपके लिए विशेष लाभदायक रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए कहा जाए तो आज का दिन मिला जुला रहेगा। आज आपको कोई यात्रा का मौका मिल सकता है, खासकर विदेश यात्रा आप यदि करना चाहते हैं या घर से कोई दूर यात्रा करने का मौका मिल सकता है और कहीं बिजनेस के रिलेटेड भी यात्रा करने का मौका मिल सकता है और यात्रा आपके लिए लाभदायक रहने वाली है। हाँ, परंतु आपको मानसिक टेंशन जैसी स्थिति भी पैदा हो सकती है, तो उससे आज आपको बचना चाहिए। और वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहेगा और स्टूडेंट को सफलता तो मिलेगी, परंतु संघर्ष अधिक करना होगा, मेहनत अधिक करना होगा, तभी सफलताएं प्राप्त होंगी। अर्थात आज डिपेंड करेगा आपके मेहनत के ऊपर, जितनी लगन से आप पढ़ाई करेंगे उतनी ही सफलता प्राप्त होने वाली है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आज बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज कुछ पेट जन तकलीफें, अपच जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, तो आज अपने खान पान में संयम रखें जिससे स्वास्थ्य को बेहतर बनाया जा सके। और वही बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। निवेश करना आज आपके लिए लाभदायक रहेगा, परंतु किसी जानकार व्यक्ति की सलाह ले लें और खुद भी बहुत अच्छे से रिसर्च कर लें और इसके बाद ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो लाभदायक रहेगा, परंतु आपको अपने विपरीत का सम्मान करना बहुत जरूरी होगा। आज आपके यश प्रतिष्ठा में वृद्धि होने वाली है। यदि आप कहीं मीटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो सभा के मध्य आज आपसे लोग प्रभावित होने वाले हैं। आज आपके तेज से, अर्थात आपके वाणी में ऐसी ओजस्वता आएगी जिसकी वजह से लोग प्रभावित होंगे।
और यदि कोई काम आप नया काम शुरू करना चाहते हैं, खासकर बिजनेस वगैरह शुरू करना चाहते हैं, तो आज का दिन बेहद लाभदायक रहने वाला है। आज दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा। दाम्पत्य जीवन यदि आप चाहते हैं, कोई समस्या चल रही थी दाम्पत्य जीवन में, मनमुटाव था, वो भी दूर होगा। हाँ, आपको प्रयत्न जरूर करना होगा। और बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। और स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में आज सर में दर्द जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो मीन राशि वालों के लिए आज का मूल मंत्र यही रहेगा कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने विपरीत का सम्मान करें। और विशेष बात यह भी ध्यान रखना होगा कि हर स्त्री का सम्मान करना, यदि आप पुरुष हैं और यदि आप स्त्री हैं तो पुरुष का सम्मान करना बेहद जरूरी होगा, जिससे आज के दिन को आप बेहतर बना सकते हैं। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।